दोस्तों, वैसे तो Sambhavna seth की काफ़ी अच्छी फ़ैन फॉलोइंग है जब से उन्होंने यूट्यूब पर अपने व्लॉग्स के ज़रिए अपनी रियल पर्सनैलिटी को दिखाया है, लेकिन कुछ ना कुछ रीज़न से कई बार वो लोगों के हाशिए पर आ जाती है। इस बार अपनी पूजा के कारण वो लोगों के निशाने पर आ गई है। हालांकि जी ये चीज़ें इतनी बड़ी नहीं है जितना लोगों ने उनको इशू बना दिया। दरअसल Sambhavna seth ने एक व्लॉग शेयर किया जिसमें वो नवरात्रि से पहले अपने मंदिर की सफाई कर रही थी। मंदिर की सफाई के टाइम पर उन्होंने अपने भगवान जी को रसोई की सिंक में धुल दिया, जो कि लोगों को बिल्कुल भी पसंद नहीं आया। लोगों का कहना यह था कि भगवान को नहलाने की भी एक प्रक्रिया होती है जो कि आपने गलत तरीके से की है। भगवान जी को नहलाने के बाद जो पानी नली में बहा है वो एक गलत तरीका है, इस तरीके से आपको नहीं करना चाहिए था। हालांकि कुछ लोगों का बोलने का तरीका बहुत सही था, लेकिन कुछ लोगों ने वहाँ Sambhavna seth को बड़ी बुरी तरीके से ट्रोल किया है। इसके अलावा कुछ लोगों को ये भी प्रॉब्लम हुई है कि Sambhavna seth ने अपना जो खाना बनाया है वो प्याज में क्यों बनाया। वहाँ पर संभावना ने सफाई भी दी कि मैंने इससे माता का भोग नहीं लगाया, ये एक अलग चीज़ है। बट लोगों को इससे शांति नहीं है। कुछ लोगों का कहना यह है कि नहीं, नवरात्रि है तो प्याज खाना ही नहीं चाहिए। खैर, जो लोग व्रत नहीं रखते उनकी अपनी पर्सनल चॉइस होती है। कहीं जगह पर ऐसा होता है कि लोग प्याज वगैरह कुछ भी खाना छोड़ देते हैं और कई जगह होता है कि प्याज वो खा लेते हैं, नॉर्मली खा लेते हैं। लेकिन जो भगवान वाली बात हुई है कि भगवान जी को नहलाना, कि हो सकता है उन्हें इस चीज़ का पता ना हो इसलिए उन्होंने ऐसी चीज़ें कर दी, और हो सकता है कि आगे लाइफ में वो इस तरीके की चीज़ें ना करें। लेकिन ये चीज़ें कुछ लोगों के लिए बहुत ज़्यादा बड़ी हो जाती है, बट ये चीज़ें इतनी भी बड़ी नहीं है कि जिसकी वजह से किसी इंसान को गंदी तरह से ट्रोल किया जाए या गंदी तरीके से उसके साथ बिहेवियर किया जाए। आपका क्या कहना है इस बारे में कमेंट बॉक्स में हम ज़रूर बताइएगा। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thank you so much.